हेलो बच्चों, welcome back to Learning Outcomes. आज की स्टोरी है माउस मेड मैरिज, chuhekidasiKaVivah। बहुत दिन पहले गंगा नदी के किनारे एक आश्रम था और कई संन्यासी वहाँ रहा करते थे और ये लोग साधारण जीवन व्यतीत कर रहे थे। वे लोग सिर्फ कंद मूल फल खाते थे और अपना सारा समय भजन, प्रार्थना, उपवास, धर्म ग्रंथ और गाने में व्यतीत करते थे। आश्रम का प्रमुख साधु था जिन्हें याजना बालकाया कहकर बुलाया जाता था। एक दिन साधु पवित्र नदी में स्नान कर रहे थे। एक छोटा सा चूहा बाज पक्षी की चोंच से निकल करके उनकी हथेली में आ गिरा। साधु ने उस चूहे को उठा करके पीपल के पत्ते पर रख दिया और अपनी जादू की शक्ति से उसने छोटे से चूहे को एक छोटी लड़की के रूप में बदल दिया और वे उसे अपने घर ले गए और अपनी पत्नी से कहा, हम लोगों के कोई बच्चे नहीं हैं, चलो हम इसे अपनी बेटी के रूप में गोद ले लेते हैं। वे लोग लड़की को अच्छी तरह से पालन पोषण करते रहे। साल बीतते गए और लड़की बड़ी हो गई। बड़ी होकर के लड़की एक सुंदर नवयुवती में बदल गई। एक दिन साधु की पत्नी ने कहा कि अपनी बेटी का समय अब आ गया है, इसकी शादी का समय है। तो साधु ने सहमत होते हुए कहा, मैं उसके लिए अच्छे पति की तलाश करूँगा। थोड़ी देर साधु सोचता रहा और फिर उसने सूर्यदेव को बुलाया और सूर्यदेव से कहा, कृपया मेरी बेटी से विवाह कर लीजिए। तब वे बेटी की ओर मुड़कर उनसे पूछा, बेटी क्या तुम सूर्य से विवाह करना चाहोगी? सूर्य सारी दुनिया को रोशनी देता है। लड़की बहुत दुखी थी। उसने उत्तर दिया, नहीं पिताजी, सूर्य तो अत्यधिक गर्म होता है, कृपया कोई अच्छा वर ढूंढिए। साधु ने सूर्यदेव से पूछा, क्या आपसे भी कोई शक्तिशाली है? सूर्य ने उत्तर तुरंत दिया और उन्होंने बताया कि मुझसे भी अधिक शक्तिशाली है बादल, क्योंकि बादल जब मुझे ढक लेता है तो मैं अदृश्य हो जाता हूँ। साधु ने तब बादल को बुलाया और अपनी बेटी से विवाह के लिए पूछा, बेटी मैं तुम्हारा विवाह बादल से करवाऊंगा। लड़की को यह सुझाव पसंद नहीं आया। उसने कहा, बादल तो काला और ठंडा होता है। उसने कहा, मेरे लिए कोई अच्छा वर ढूंढिए। साधु ने बादल से पूछा कि क्या आपसे भी ज़्यादा कोई शक्तिशाली है? बादल ने कहा, मुझसे शक्तिशाली हवा है, वह मुझे उड़ाकर ले जाती है।
साधु ने फिर अपनी बेटी से पूछा, बेटी, क्या तुम विवाह करोगी हवा के साथ? लेकिन लड़की रोने लगी, अत्यधिक अधीर है हवा तो, मैं किसी अच्छे व्यक्ति से विवाह करना चाहती हूँ। इसलिए साधु ने हवा से पूछा, ओ हवा, क्या तुमसे भी कोई बड़ा है? हवा ने कहा, मुझसे बड़ा तो पर्वत है, वह मुझे रोक सकता है। साधु ने तुरंत पर्वत को बुलाया और बेटी से पूछा, क्या तुम पर्वत से शादी करोगी? उसने कहा, ओ पर्वत, यह तो बहुत ही कठोर होता है, उबड़ खाड़ा खाबड़ होता है, इससे भी कोई अच्छा वर तलाश कीजिए। साधु ने पर्वत से पूछा, क्या पर्वत तुमसे भी कोई बड़ा है? पर्वत ने उत्तर दिया, चूहे पर्वत से श्रेष्ठ हैं, वे पर्वत में भी छेद कर सकते हैं। तब साधु चूहा को लाया और बेटी से पूछा, प्रिय बेटी, क्या तुम चूहे को पसंद करती हो? लड़की बहुत खुश और उत्तेजित थी। खुशी से कांपते हुए उसने कहा, पिताजी, मुझे फिर से चूहा हो जाने दीजिए, मुझे उसे दे दीजिए, वह तो मेरे ही तरह है, मैं उनके साथ अपने लोगों के बीच जीवन व्यतीत करना चाहूँगी। और एक बार फिर से साधु ने जादू का प्रयोग करके लड़की को चूहे में बदल दिया और दोनों का विवाह करवा दिया और लड़की चूहिया बनकर चूहे के साथ में खुशी-खुशी रहने लगी।